नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जो है समग्र id में किस तरीके से जो है नाम को जोड़ सकते हैं, मतलब किसी भी बच्चे का या फिर किसी भी सदस्य का परिवार id में आप नाम जो है किस तरीके से ऐड करेंगे, किस तरीके से नाम को जोड़ेंगे, तो इसका जो है कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। सो दोस्तों आपसे एक ही निवेदन है, अगर आप जो है अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ नीचे देख सकते हैं रेड कलर का बटन है और बेल आइकन को भी जरूर से ऑल पे क्लिक कर लेना। और जो भी आपके मन में अगर इस वीडियो के रिलेटेड कुछ भी डाउट होता है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका जो है ज़रूर से रिप्लाई करूंगा।
किसी भी पत्नी या बच्चे या फिर किसी भी सदस्य का नाम जोड़ने के लिए आपको जो है यहाँ पर समग्र गो इन के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। ये एक सिटीजन पोर्टल है, इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप सीधा यहाँ पर जो है पहुँचेंगे। अब यहाँ पर पहुँचने के बाद आप थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन जो है आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके का ऑप्शन है। हम नीचे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा हम ऊपर करेंगे तो यहाँ बीच वाले में समग्र में परिवार सदस्य पंजीकृत करें, तो यहाँ पर देख सकते हैं दूसरे नंबर सदस्य पंजीकृत करें लिखा हुआ है। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अब जो भी समग्र id से लिंक मोबाइल नंबर है उसको हम यहाँ पर जो है डाल देंगे। उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर हम जो है फिल कर देंगे। फिल करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी ये कैप्चा दिया गया है उस कैप्चा को जो है यहाँ पर सेम ही फिल कर लेना है, जैसा भी कैप्चा दिया गया है। और इसके बाद ओटीपी जनरेट करें पर क्लिक कर देंगे। आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी भेज दिया जाता है, उस ओटीपी को जो है यहाँ पर डाल देंगे। और जैसे ही ओटीपी डाल देंगे तो इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी है सत्यापित करें, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर परिवार का सारा विवरण जो है खुल के आ जाता है। ये मोबाइल नंबर के थ्रू जो है ऑटोमेटिक ही लिए लिया जाता है। यहाँ पर आपका जिला, तहसील और जितने भी सदस्य हैं वो देखने को मिलता है। अब अगर हम पाँच साल के ऊपर के व्यक्ति का जोड़ना चाहते हैं आधार कार्ड के माध्यम से तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। याद रहे कि उसके आधार कार्ड के माध्यम से हम जोड़ेंगे पाँच साल के ऊपर के व्यक्ति के लिए। अब हम जिस भी व्यक्ति का नाम जोड़ना चाहते हैं उसका आधार नंबर जो है हम यहाँ पर जो है फिल कर देंगे। जो भी उसका आधार नंबर है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। फिर यहाँ पर दो माध्यम मिलता है, हम ओटीपी के थ्रू जो है सत्यापित करेंगे। अगर मोबाइल नंबर लिंक है, देख सकते हैं जो भी आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी चला जाता है जो कि छः अंकों का होता है। वो ओटीपी को हम जो है यहाँ पर डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद स्वीकार करें पर जो है क्लिक कर देंगे। जैसे ही ऐसा करेंगे तो जो है आधार कार्ड से उसका सारा डिटेल्स जो है यहाँ पर ले लेता है। जिस भी बच्चे का या फिर वाइफ का हम जो है जिस भी बच्चे का या फिर वाइफ का नाम जोड़ रहे हैं। अब हम यहाँ पर जो है हिंदी से नाम डालना है तो हमें यहाँ पर कॉपी कर लेना है इंग्लिश का नाम, और यहाँ पर जो है हमें एक नया टैब लेंगे और यहाँ पर हम जो है खोल लेंगे गूगल ट्रांसलेट। अगर आपके इसमें जो है गूगल हिंदी इनपुट टूल है तो आप वहीं पर डायरेक्ट ही नाम एंटर कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे। जो भी आप यहाँ से है वो भाषा आप सेलेक्ट कर लीजिए, शुरू वाले में इंग्लिश और दूसरे में हिंदी।
यहाँ पर जो है हम इंग्लिश में नाम एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपको हिंदी में कन्वर्ट होके आ जाता है। इसे कॉपी करेंगे और यहाँ के फर्स्ट नेम पर आके पेस्ट कर लेंगे। ऐसे ही हम जो है यहाँ के अंतिम नाम को भी यहीं से जाके और यहाँ पर पेस्ट करेंगे और जो भी आपका हिंदी में नाम आता है वो आप यहाँ से जो है पेस्ट कर लेंगे। आप ध्यान रखें कि जो भी आपका इंग्लिश और हिंदी में नाम है देख लेंगे कि वो सही है या नहीं। इतना करने के बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आपसे पूछा जा रहा है कि आपके पिताजी की जो है समग्र id है या नहीं। तो आपके पास अगर पिताजी का सदस्य id है तो आप यहाँ पर यस करिए और उसका सदस्य id नंबर यहाँ पर आप जो है डाल लीजिए। जैसे ही आप यहाँ पर समग्र id डालेंगे, समग्र विवरण प्राप्त करें पर क्लिक कर दीजिए, आपके सामने डिटेल्स आ जाएगा। और अगर नहीं है तो नहीं कर दीजिए, अगर माता का है तो आप यस करिए। और फिर यहाँ पर माता का जो है सदस्य id होता है माता के नाम के आगे, वो सदस्य id आप यहाँ पर जो है डाल दीजिए। जैसे ही यहाँ पर आप सदस्य id डाल लेंगे तो आपके सामने समग्र विवरण प्राप्त करें तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं माता का जो है सारा डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब इसके बाद यहाँ पर आएंगे और नीचे देखने को मिलेगा मुखिया के साथ इनका क्या संबंध है। अगर मुखिया के साथ जो भी संबंध है आप यहाँ से जो है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अगर मुखिया के नाम में पिता का नाम है तो पिता सेलेक्ट करेंगे, माता का है तो माता का, ग्रैंडफादर का है तो ग्रैंडफादर का आप करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं अब हम यहाँ पर एक मोबाइल नंबर जो है हम एंटर कर लेंगे। जो भी मोबाइल नंबर अगर आपके पास है, और ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप अपने पहले से ही समग्र id में जो मोबाइल नंबर है वो डाल लेंगे। यहाँ से मैरिड अनमैरिड को जो है हम सिलेक्ट कर लेंगे जो भी यहाँ है, और धर्म आप यहाँ से हिंदू मुस्लिम जो भी है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। क्या आपके पास जाति प्रमाण पत्र है डिजिटल वाला, अगर नहीं है तो नो कर दीजिए। और इसके बाद यहाँ पर आप जो है टर्म एंड कंडीशन पर एक्सेप्ट करेंगे और सदस्य जोड़े पर क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है थोड़ा सा इस तरीके का पेज जो है आ जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका सदस्य का जो है सारा सारी जानकारी यहाँ पर सफलतापूर्वक सुरक्षित कर लिया गया है। आप इसको जो है आप क्लोज करेंगे, देख सकते हैं आगे बढ़ने के लिए आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, क्लोज करना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपने जो भी नाम अभी ऐड किया है वो आपको यहाँ से देखने को मिल जाता है। आप चाहें तो इसे डिलीट कर सकते हैं, नहीं तो सदस्य पंजीकृत कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो है समग्र id पर जो है रिक्वेस्ट डाल दिया जाता है। ये आपके जनपद लेवल पर चला जाता है। अब कुछ दिनों के बाद वेरीफाई कर दिया जाएगा और आपका जो है समग्र id में आपके बच्चे का नाम या फिर किसी भी सदस्य का आपने डाला है तो उसका नाम जो है आप देख पाएंगे। अब हम इसे अनुरोध कैसे चेक करेंगे, तो हम फिर से जो है होम पेज पर आएंगे और हम किस तरीके से चेक करेंगे कि उनका भी नाम जुड़ा है या नहीं है या फिर पेंडिंग किस स्थिति में पड़ा हुआ है। हम यहाँ पर आएंगे, देख सकते हैं यहाँ पर हम थोड़ा नीचे आएंगे और अनुरोध खोजे की स्थिति में आएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर के थ्रू भी आप खोज सकते हैं या फिर सब परिवार id के थ्रू। हम इस पर जो है क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो है राशन कार्ड में जो भी परिवार id लिखा होता है या फिर samagra id में परिवार id, इसके बाद इस कैप्चा को जो है यहाँ पर आप सेम ही फिल कर लेंगे जैसा कैप्चा दिया गया है। इसके बाद सदस्य विवरण प्राप्त करें, तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपने जो भी अभी नाम जोड़ने के लिए रिक्वेस्ट डाली है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और सारी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप कुछ दिनों का वेट करेंगे, आपके ग्राम पंचायत या फिर जनपद स्तर से जैसे जो है अप्रूव कर दिया जाएगा, एक्सेप्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपने जिसका भी नाम जोड़ा है तो वो आपके समग्र id में शो करने लगेगा। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से जो है कर सकते हैं।
सो दोस्तों यही रही वीडियो। अगर आपको वीडियो जरा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना। और इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई डाउट है तो आप जो है कमेंट बॉक्स पर क्लिक करके और वहां पर कमेंट लिख करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे INSTAGRAM चैनल को जो है फॉलो नहीं किया है तो उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पर जाके मुझे INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं। आप वहां पर भी जाके मुझसे सवाल जो है पूछ सकते हैं, मैं उसका ज़रूर से रिप्लाई करूंगा। अगर जिसका जो है वीडियो में रिप्लाई नहीं मिलता है तो वो मुझसे INSTAGRAM में पूछ सकता है, मैं उसका जो है ज़रूर से रिप्लाई करूंगा। सो दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।